एक ज़माना हुआ करता था जब लाइफ बहुत सिंपल थी, one plus one is equal to two, two plus two is equal to four. लेकिन आज ऐसा नहीं है। एक सिंपल सी चीज़ जैसा कि जेंडर है, उसको भी आज बहुत कंफ्यूज कर दिया गया है। अब सिर्फ मेल और फीमेल नहीं है, बल्कि male, female और शायद इन्फिनिट नंबर ऑफ genders मुमकिन है। जब भी आपको थोड़ी सी हिंट आती है ना कि इंसानियत शायद बेहतरी की तरफ अब जा रही है, एकदम से इंसानियत खुद आपको ये साबित कर देती है कि ऐसा कोई सीन नहीं है। इस सारे मामले को शुरू हुए हुए 100 साल से जायद का अरसा हो चुका है जब फेमिनिस्ट मूवमेंट वजूद में आई, और शुरू शुरू में तो उन्होंने वुमेन्स राइट्स की बात की जो कि बिल्कुल मुनासिब थी, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता करते करते आज उनके मुतालबात इतने डिस्टॉर्ट और अजीब हो चुके हैं कि हमें भी समझ नहीं आ रही कि असल में उनका मुतालबा है क्या। शायद वो औरतों के हकूक़ के साथ साथ मर्दों से नफ़रत भी करवाना चाहते हैं, या शायद मर्दों को माशरे से ख़त्म ही कर देना चाहिए। अगर आपको लगता है कि मैं एग्जैजरेट कर रहा हूँ तो ये रिपोर्ट ज़रूर देखें जिसमें इन्होंने कहा कि आर फादर्स इवन नेसेसरी, या फिर ये कि एक बच्चे को पालने के लिए वो क्या दकियानूसी किस्म की सोच और जहनीत लेके आए कि उसको माँ बाप ही पालेंगे। क्या दो बाप नहीं बच्चे को पाल सकते? क्या दो माएँ एक बच्चे को नहीं पाल सकती? वैसे तो इस बात का जवाब देने के लिए ढेरों साइकोलॉजिकल स्टडीज़ मौजूद है जहाँ पे ये बात मेंशन्ड है कि एक बच्चे की अच्छी और आइडियल तरबियत के लिए माँ बाप दोनों को होना ज़रूरी है। लेकिन कन्फ्यूजन इस बात की है कि जब माँ बाप ही नहीं रहेंगे, मर्द और औरत ही नहीं रहेंगे, तो फिर बच्चों की तरबियत कौन करेगा? Welcome to the year 2020, जहाँ पे मेल और फीमेल के अलावा भी कोई भी जेंडर जैसा आप चाहें आप कर सकते हैं।
How many genders are there?
Um, God, I don't know. Like, I identify as a guy, but if someone's gonna be happier not following that binary thing.
Do you think if I identify as a woman, I should be able to go into like a woman's locker room?
Yeah, I think that should be fair, but it also like depends on other people, like if the other women are also comfortable. So it's like totally like fair from my side.
How many genders are there?
Uh, I guess a lot. Yeah.
You name a few?
I mean, it's like male, female.
Oh no! और ये है माय डियर ब्रदर्स सिस्टर्स असल में L G B T Q community का एजेंडा, जहाँ पे genders को, सेक्सुअलिटीज़ को इतना आपस में इंटरमिंगल किया जाए कि कुछ पता ना रहे कि कौन कौन है और क्या क्या है। आहिस्ता आहिस्ता बच्चों के स्कूल की तालीमात में उनको सेक्स एजुकेशन के नाम पे भी ये बात बताई जाए कि जेंडर वगैरह कुछ नहीं होता, जेंडर एक फ्लूइड स्टेट होती है, आज आप मर्द फील कर रहे हैं, कल आप औरत फील कर रहे हैं, कभी आप गे हैं, कभी आप बाइसेक्सुअल हैं, कभी आप पॉली एमरस हैं। Who knows and who cares.
हत्ता कि अब तो बाहर के कुछ स्कूलों में ड्रैग क्वीन स्टोरी टाइम भी कुछ चीज़ बन के सामने आ चुका है, जहां पे वो लोग जो कि खुद से अपने आप को ना मेल ना फीमेल आइडेंटिफाई करते हैं, वो हमारे बच्चों को प्यारी प्यारी कहानियां सुनाएंगे ताकि हमारे बच्चे भी अपने जेंडर के बारे में भी दो दफ़ा सोचें कि मैं असल में लड़का हूँ या लड़की हूँ।
Um, but what about this, having a they be instead of a baby? It's a new term that some parents are using to show that they're bringing up their offspring gender neutral. It's, um,
And, and Sparrow having a preference, it doesn't dictate.
When did, when did Hazel, yeah, when did Hazel decide uh, that she was no longer going to be a girl?
Uh, Hazel decided that they were non-binary when they were about four. They had been exploring, uh, gender, uh, before that.
Okay, and if Sparrow, when she gets to say three or even two, when they can first start to talk, if she, if her first words are, I want to be non-binary, or I want to be a boy, or I want to be a girl, would you just respect anything that a two-year-old child would say?
Mm-hmm.
You, you accepted a four-year-old's uh, uh, insistence on changing gender. Would you accept a two-year-old?
I would accept that that child was exploring. Um, you know, I think that at that age, gender ca-, is not set in stone.
Ari, a child of two is in no... I'm sorry about... I'm sorry to be the stick in the mud here. The idea that you would literally...
Well, exactly. Exa-, well, Scooby-Doo's a great thing.
The idea that you would even...
If my kids said that they wanted to pretend to be Scooby-Doo, I would play along.
The idea that you as a parent... I'm sorry, but look, let, let me just...
You know, I'd follow the child.
Let, the idea that you as a parent would even countenance the idea that a two-year-old child has any ability to form any serious perception of gender, I think, frankly, I put it to you respectfully, is utterly ridiculous and actually damaging to that child.
Well,
Welcome to the year 2020. वो लोग जो अपने जेंडर के बारे में कंफ्यूज हुआ करते थे थ्रू आउट हिस्ट्री और आज तक इसको जेंडर आइडेंटिटी डिसऑर्डर या जेंडर आइडेंटिटी डिस्फोरिया कहा जाता था, और ये एक बाकायदा तौर पर मेंटल या साइकोलॉजिकल कंडीशन है। Now don't get me wrong, there are certain people जिनको कोई बायोलॉजिकल एबनॉर्मेलिटी होती है एट बर्थ, जहां पे they might be showing signs of both genitalia. इनको इंटरसेक्स कहते हैं और इनकी तादाद परसेंटेज वाइज अगर देखा जाए तो वो 0.018% है, 0.018। तो इनको बुनियाद बनाकर हम ये नहीं कह सकते कि मेल और फीमेल genders को ही ख़त्म कर दो। Let me give you an example. Biology में बचपन से हम पढ़ते आ रहे हैं कि ह्यूमन बींग्स के for example 10 fingers and 10 toes होते हैं। तो क्या इसका मतलब ये है कि 11 फिंगर्स वाले लोग नहीं होते? बिल्कुल होते हैं, 12 वाले भी हो सकते हैं। लेकिन इन एक्सेप्शनल केसेस की वजह से हम लोग ये नहीं कहते कि ह्यूमन बींग्स की उंगलियों की तादाद 8, 6, 5, 7, 11, 12 या कोई भी नंबर हो सकता है। स्टैंडर्ड टेक्स्ट बुक डेफिनेशन के मुताबिक human beings will always have 10 fingers and 10 toes. Just like that, the human being will always be divided into male or female, and the exceptions will not be treated as the norm.
BBC is telling children aged 9 to 12 that there are more than 100 different gender identities. In Identity, Understanding Sexual and Gender Identities, a video made by BBC Teach for use in classrooms, children ask questions about sexual orientation and transgenderism.
What are the different gender identities?
That's a really, really exciting question to ask.
Do you know, there are so many gender identities. So we know we've got male and female, but there are over 100, if not more, gender identities now.
Welcome to the year 2020.
Oh no!
Sex या जेंडर का तयन आपकी बर्थ पे ही हो जाता है, बल्कि बर्थ से पहले भी हो सकता है। बेस्ड अपॉन योर डीएनए कि आप एक्स एक्स क्रोमोसोम्स के साथ पैदा हो रहे हैं एज अ फीमेल या एक्स वाई क्रोमोसोम्स के साथ पैदा हो रहे हैं as a male. And then your body anatomy, your genitalia will define whether you're a boy or you're a girl.
Congratulations, it's a boy. Congratulations, it's a girl.
लेकिन आज इन चीज़ों को कंफ्यूज किया जा रहा है ये कह के कि sex is assigned at birth and gender is something that you come up with later on in your life. This is absolute nonsense. Sex is not assigned at birth, it is determined at birth based upon your DNA and based upon your anatomy. इसका कोई ताल्लुक भी आपकी फीलिंग्स और इमोशन के साथ नहीं है। अब इसका ये मतलब नहीं है कि कुछ लोग ऐसे होते हैं जो कि होते तो बायोलॉजिकल मेल हैं, but they kind of feel like a woman और दे फील फेमिनिन। इस साइकोलॉजिकल कंडीशन को जेंडर आइडेंटिटी डिसऑर्डर या जेंडर डिस्फोरिया भी कहते हैं और ये एक साइकोलॉजिकल कंडीशन है जिसका इलाज पॉसिबल है इधर थ्रू काउंसलिंग, मेंटरिंग, साइकोलॉजिकल थेरेपी और मेडिकेशन और इवन हार्मोनल थेरेपी। तो अगर आपका बेटा आपके पास आता है और वो ये कहता है कि मैं अम्मी के साथ किचन में टाइम ज़्यादा स्पेंड करना चाहता हूँ, तो हम उसको ये नहीं कहते कि ओह बेटा आप तो लगता है मुझे कि आप ट्रांसजेंडर हैं या आप नॉन बाइनरी हैं या आपकी हमें सर्जरी करा लेनी चाहिए और आपके जेनिटल्स को रिमूव कर देना चाहिए और नए जेनिटल्स आपको देने चाहिए। या अगर आपकी बेटी आपके पास आती है और ये कहती है कि अब्बू मैं आपके साथ क्रिकेट खेलना चाहती हूँ या मुझे डॉल्स के बजाय ट्रक्स ज़्यादा पसंद है, तो हम उसको भी ये नहीं कहते कि आप अपना सेक्स चेंज ऑपरेशन करवा लें and everything will be just fine. It is absolutely normal कि अगर एक लड़की जो है उसके शौक थोड़े मर्दाना किस्म के हैं तो उसको पुराने वक्तों में टॉम बॉय कहा जाता था, लेकिन वो होती फिर भी लड़की थी। और इसकी मिसाल हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में भी मिलती है कि कुछ सहाबियात ऐसी थीं जिन्होंने बैटल फील्ड में बड़े ज़बरदस्त कारनामे सर अंजाम दिए, लेकिन just because they were exceptional in those areas हम ये नहीं कहते कि वो सहाबियात नहीं है बल्कि वो सहाबा हैं। इसी तरह से अगर आपका बेटा ज़रा सेंसिटिव ज़्यादा है तो हम ये कह सकते हैं कि उसकी सेंसिटिव साइड जो है वो ज़्यादा स्ट्रांग है, लेकिन ये नहीं कहते कि वो लड़की है। बेचारा डॉक्टर जॉन ग्रे पीएचडी थक गया खप गया ये बात बता बता के कि men and women are different physically, biologically, emotionally and even mentally. लेकिन अब हम चाहते हैं कि नहीं, सारे डिफरेंसेस को मिटा दो, इग्नोर कर दो और इतना आपस में गडमड कर दो कि ना रहे मर्द और ना रहे औरत।
अल्लाह सुब्हान तआला कुरान मजीद में वाज़ेह अल्फाज में इरशाद फरमाते हैं कि या अय्युहन्नास इत्तक़ू रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम मिन नफ्सिन वाहिदा व खलक़ मिन्हा ज़ौजहा व बस्सा मिन्हुमा रिजालन कसीरन व निसाआ, कि ए इंसानों तुम सब अल्लाह का तकवा इख्तियार करो क्योंकि अल्लाह ताला ने तुम्हें नफ्स वाहिदा से आदम अलैहिस्सलाम से पैदा किया और उससे उसकी बीवी हवा को पैदा किया और उन दोनों से तुम्हें मर्द और औरतें बनाकर दुनिया में बिखेर दिया। मर्द और औरत बनाने के साथ साथ अल्लाह ताला ने हमें रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ दी। कुछ काम ऐसे हैं जो मर्दों को बताए और कुछ काम ऐसे हैं जो औरतों को बताए। कहीं फरमाया अर्रिजालु क़व्वामूना अलन निसा, यानी मर्दों को औरतों के ऊपर कवाम बनाकर भेजा गया। लेकिन फिर यह भी फरमा दिया कि माँ का दर्जा तीन गुना ज़्यादा है। तो कहीं यहाँ क्वालिटी ज़्यादा है, कहीं यहाँ ज़्यादा है, लेकिन ओवरऑल अल्लाह के सामने सब बराबर हैं। सिर्फ वो ऊपर है जो तकवा में, अपने इखलास में, अपने ईमान में ज़्यादा बेहतर है। इसके अलावा अगर आप ये देखें कि इसके सोसाइटल डैमेजेस कितने ज़्यादा हैं तो ये एक डिफरेंट लेवल ऑफ प्रॉब्लम है। फॉर एग्जांपल, एक एमएमए फाइटर जो कि ट्रांसजेंडर था, यानी कि पहले वो मर्द था, अपने आप को औरत समझता था और उसने एमएमए ज्वाइन कर लिया और वुमेन साइड पे ज्वाइन किया।
Oh, one of the big ones was uh, about uh, trans fighter.
I remember that, yeah.
Yeah, that was a hilarious one.
Yeah.
You guys are out of your mind if you think that a man who has been a man for 30 years and has taken female hormones for two is the same.
उसने बेचारी फीमेल्स को मार मार के सत्यानाश कर दिया, बिकॉज हम सब ये बात जानते हैं कि फिजिकल स्ट्रेंथ के एतबार से, बोन डेंसिटी के एतबार से, मसल मास के एतबार से men are far superior and athletic than women are.
But one thing we can do is we can keep women from getting beaten up by men and, and men who transition to being women.
Mm-hmm.
इसीलिए स्पोर्ट्स में हमेशा दो कैटेगरीज रही हैं, men's boxing, women's boxing, men's tennis, women's tennis, men 100 metre, women 100 metre, क्योंकि दोनों को साथ कंपीट कराना बहुत अनफेयर होगा औरतों के लिए। इसी तरह से जहां पे केयर गिविंग की बात आती है तो जितना केयर गिविंग औरत हो सकती है उतना मर्द कभी भी नहीं हो सकता। Exceptions are always there, but women are far greater caregivers than men ever are. इसीलिए औरत ही माँ होती है, मर्द कभी माँ नहीं बन सकता। सो समरी है कि there are only two biological genders because science frankly doesn't care about your feelings. Intersex is a genetic abnormality. People are always going to be born either male or female based upon their DNA and their biological anatomy. Medical science में एक टर्म है जिसको बोलते हैं BID, body identity dysphoria. ये एक ऐसी कंडीशन है जहाँ पे एक शख्स होता तो बाजारी तौर पे फिजिकली ठीक है, लेकिन उसको फीलिंग अंदर से ये आती है कि मैं एम्प्यूटी हूँ, यानी कि मेरा एक हाथ या बाजू नहीं होना चाहिए था। तो अगर एक ऐसा शख्स डॉक्टर के पास जाता है और कहता है कि जी मेरा बाजू काट दें क्योंकि मुझे अंदर से फीलिंग ऐसी आ रही है कि मेरा बाजू नहीं होना चाहिए, तो डॉक्टर कभी उसको ये नहीं कहेगा कि चलो इसको सर्जरी में ले जाओ और इसका हाथ बाजू काट दो। वो उसको साइकोलॉजिकल ट्रीटमेंट देगा, उसकी थेरेपी करेगा, उसको हेल्प करेगा इस कंडीशन से बाहर निकलने के लिए। बिल्कुल इसी तरह से अगर एक बंदा जेंडर आइडेंटिटी डिसऑर्डर या जेंडर डिस्फोरिया से गुजर रहा है तो डॉक्टर्स को ये नहीं करना चाहिए कि पहले इंस्टेंस पर उसको ये कहें कि हाँ तुम्हारे जेनिटल्स बदलने पड़ेंगे, बल्कि उसकी साइकोलॉजिकल थेरेपी करनी चाहिए।
लेकिन आज का अल्ट्रा अल्ट्रा लिबरल जो है वो हमें कह रहा है कि नहीं, जो बंदा अपने आप को जैसे मर्जी आइडेंटिफाई कर रहा है, मर्द कर रहा है, औरत कर रहा है, चॉकलेट आइसक्रीम कर रहा है, आप उसको उसी तरह ट्रीट करें। My only concern is कि you can pretend to be whatever you want, but just don't expect the whole society to pretend along with you. Funnily enough, एक ज़माना हुआ करता था जब अगर एक मर्द किसी औरत से ये कहता था कि I know exactly what you feel, तो औरत उसको जवाब में कहती थी कि no you don't, because you not a woman. लेकिन आज अगर कोई बंदा अपने आप को ट्रांसजेंडर कहते हुए ये कहता है कि हूँ तो मैं बायोलॉजिकल मेल हूँ, but I feel exactly like a woman, people immediately stand up and start celebrating कि you are absolutely right, you know exactly what it feels like to be a woman. So guys, इस पूरी बात का खुलासा ये है कि एज Muslims हम हमेशा उसी चीज़ पर ईमान लाते हैं जो अल्लाह और उसके रसूल की तरफ से हमारे पास आ रही है। तो पूरी दुनिया चाहे जो मर्ज़ी कहती फिरे, हमने वही करना है जो अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म होगा। जो रोल्स हमें बताए गए हमारे दीन में कि मर्दों के ये काम करने वाले हैं, हम कहते हैं समिअना व अताना, we hear and we obey. और जो काम औरतों के करने वाले हैं उनको भी कहना चाहिए समिअना व अताना, we hear and we obey. It's that simple and it's that straightforward. So guys, do let me know what you feel about this whole issue by leaving your feedback in the comment section below. क्या आपको लगता है कि पूरी दुनिया इस वक्त जो है वो मैस पागलपन की तरफ जा रही है या शायद कोई उम्मीद की किरण अभी भी बाकी है? मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको हमेशा दीन पर कायम रखे, इस्तिकामत अता फरमाए, हमेशा वो फ़ैसले करें जो कुरान और सुन्नत के मुताबिक हैं। अल्लाह हम सब की गलतियाँ, कोताहियाँ, गुनाहों को माफ़ फरमाए और हम सबको तरह तरह के जितने भी फितने इस वक्त हमारे ऊपर आए हुए हैं इन सब से महफूज रखे और हम सबको इंशाअल्लाह दुनिया में भी खैर दे और आखिरत में भी जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम नसीब फरमाए। Until next time, this is me Raja Zia ul Haq signing off. वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।
Look in the mirror, tell me what do you see? Don't be blind, tell me now what do you see?